चलें स्टार्ट करें। क्या है भाई? स्टार्ट हो गई। हम्म। हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं हूं रंजीत और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Toppers24 में। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रही है, जिसमें हम बात करें। हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं हूं रंजीत और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Toppers24 में। अगर कोई दिक्कत हम्म हम्म हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं हूं रंजीत और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Toppers24 में। अगर आपने UP लेखपाल 2022 की परीक्षा दी है और उसमें आप सिलेक्ट हुए हैं, हेलो नमस्कार, हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं हूं रंजीत और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Toppers24 में। आज हम बात करने जा रहे हैं UP लेखपाल भर्ती 2022 को लेकर के। लगातार ये भर्ती जब से नोटिफिकेशन आया है, उसकी परीक्षा संपन्न हुई है, तब से लगातार ये भर्ती चर्चित रही है। किसी न किसी वजह से लेकर चर्चित रही है। नोटिफिकेशन आया, उसके बाद इसमें पैट को लेकर के भर्ती थी, और पैट को लेकर के लगातार शॉर्ट लिस्टिंग को लेकर बहुत सारी समस्याएं आई स्टूडेंट के सामने। परीक्षा हुई, फिर परीक्षा के बाद जो बहुत सारी चीज़ें सामने आई कि इस प्रकार की धांधली हुई है, भ्रष्टाचार हुआ है।
इन सभी को चीज़ें फिर भर्ती, बहुत सारी चीज़ों लेकर के कोर्ट भी भर्ती गई है, सारी चीज़ें बिल्कुल एकदम क्लियर होते हुए भर्ती का रिजल्ट भी आ गया, एग्ज़ाम भी हो गया, रिजल्ट भी आ गया और ज्वाइनिंग भी छात्रों की हो चुकी है। अब ये भर्ती चर्चित क्यों है, इस पे हम बात करेंगे। अनुपूरक रिजल्ट को लेकर के हम बात करेंगे, यानी कि वेटिंग लिस्ट को लेकर के। जब UP upsssc आयोग किसी भर्ती का रिजल्ट जारी कर देता है तो वेटिंग लिस्ट किस प्रकार से आती है, किस प्रकार इसकी प्रक्रिया क्या है, क्या वाकई में UP upsssc आयोग वेटिंग लिस्ट जारी करता है, अभी तक क्या किसी भर्ती की वेटिंग लिस्ट जारी हुई है, इस पर भी हम बात करेंगे, ठीक है। और हम बात करेंगे राजस्व परिषद की। जैसा कि आपको पता है कि राजस्व लेखपाल की जो भर्ती है, ठीक है, जो जो राजस्व लेखपाल का जो पद है वो किसके अंतर्गत कार्य करता है, वो राजस्व परिषद के अधीन है। तो राजस्व परिषद और UP upsssc मिलकर के किस प्रकार से इसकी वेटिंग लिस्ट जारी कर सकता है, इस पॉइंट पर भी बात कर लेंगे। फिर उसके बाद हम बात करेंगे भाई छात्र क्या करें जिससे अनुपूरक रिजल्ट की जो बात कही जा रही है वो जल्दी से जल्दी आप सभी को मिल सके। सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, वेटिंग लिस्ट जैसे अनुपूरक रिजल्ट के समर्थन में मैं हमेशा से ही रहा हूं। 2014-15 में जब ये भर्तियां निकलना स्टार्ट हुई थी UP upsssc आयोग से, और सबसे पहले जब भर्ती देखने को मिली थी, जूनियर असिस्टेंट हो, ग्राम पंचायत अधिकारी बीपीओ हो, बीडीओ हो, ठीक है, और इन भर्तियों के जब रिजल्ट आए थे तो बहुत सारे जो छात्र हैं वेटिंग लिस्ट को लेकर के कोर्ट भी गए थे, कोर्ट में भी जो है रिट दायर हुई थी, लेकिन हो सकता है कोर्ट की वजह से किसी कारणवश से UP upsssc ने वेटिंग लिस्ट जो है अनुपूरक रिजल्ट इन भर्तियों को जारी नहीं किए थे, ठीक है। लेकिन अब एक बड़ा समर्थन जो है छात्रों को मिल रहा है वेटिंग, तो ये जरूरी इसलिए है, मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि जैसे किसी भर्ती में जो है वैकेंसी आती है और वैकेंसी आने के बाद जब रिजल्ट हो जाता है, ज्वाइनिंग हो जाती है, उस भर्ती में जो भी वैकेंसी बच जाती है, जो भी पद बच जाते हैं, जो छात्र ज्वाइन नहीं करते, तो उनका एक रिजल्ट बाद में वेटिंग लिस्ट लगाना बहुत ज़रूरी है। और ये सीखना चाहिए UP upsssc आयोग को रेलवे से। रेलवे इसमें बहुत आगे है। इसमें रेलवे में आपने देखा होगा कि वेटिंग लिस्ट जारी होती रहती है, अनुपूरक रिजल्ट आते रहते हैं, जिससे जो छात्र किसी वजह से रह गए छोटे मोटे थोड़े अंकों से, तो उनको सेलेक्ट की संभावना बढ़ जाती है। इसी प्रकार से जो भी भर्ती हैं UP upsssc आयोग है तो उसमें जो है निकालना चाहिए अनुपूरक रिजल्ट। लेकिन देखिए एक चीज़ बताऊँ, समस्या भी एक थोड़ी सी है, आपको यहाँ भी समझेंगे कि UP upsssc आयोग में देखो कुछ भर्तियों में तो वेटिंग लिस्ट जारी की जा सकती है, जिसमें सबसे पहले अगर हम बात करेंगे लेखपाल की, राजस्व लेखपाल, क्योंकि राजस्व लेखपाल का जो पद होता है ओनली वो राजस्व परिषद के अंतर्गत है, सिर्फ एक ही विभाग है इसमें।
सिर्फ एक विभाग है तो यहाँ पे एक रिजल्ट जारी किया जा सकता है वेटिंग लिस्ट। अब एक और समस्या सबसे बड़ी यहाँ पे आती है UP upsssc आयोग, अगर हम जूनियर असिस्टेंट की अगर चर्चा करें थोड़ी देर के लिए तो इसमें 70 विभाग हैं, मान चलिए 20 विभाग में उन्होंने वैकेंसी निकाली, जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी निकाली और जूनियर असिस्टेंट में 20 विभागों में वैकेंसी है। अब जब वैकेंसी निकालेगा UP upsssc, waiting list जारी करेगा तो उस, उन सभी बीसों विभागों से परमिशन लेनी पड़ेगी कि आपके कितने छात्रों ने ज्वाइन किया है, कितने छात्रों ने नहीं ज्वाइन किया, तभी तो गिनती पहुंच पाएगी UP upsssc आयोग की। तो थोड़ी यहाँ पर समस्या देखने को मिल जाती है, लेकिन जो एक ही विभाग के पद है वहाँ इतनी बड़ी कोई समस्या नहीं। UP upsssc अगर चाहे तो वेटिंग या अनुपूरक रिजल्ट जारी कर सकता है। ठीक है, चलिए, तो प्रक्रिया तो वेटिंग लिस्ट की यही है कि छात्रों ने ज्वाइन कर लिया और ज्वाइन के बाद विभाग में कितने छात्रों ने ज्वाइन किया है, कितने ने नहीं किया है, एक संख्या जो है विभाग के पास रहती है कि भाई अब 8085 पद है, आपको ये पता होगा। अब 8085 पद में से हो सकता है इसमें 500 भी हो सकते हैं, 1000 भी हो सकते हैं, 1500 भी हो सकते हैं। तो वो संख्या किसके पास है? वो विभाग के पास है, राजस्व परिषद के बाद कि भाई हमने इतने छात्रों ने इसमें ज्वाइन नहीं किया है। और वो भी संख्या वो डिस्ट्रिक्ट वाइज रहती है, ऐसा नहीं कि भाई राजस्व पर डिस्ट्रिक्ट वाइज जो रहती है, डिस्ट्रिक्ट में कितने छात्रों ने ज्वाइन किया, कितने ने नहीं किया, ठीक है। तो ये जो राजस्व परिषद जो है उसके बाद संख्या है। अब ये प्रक्रिया क्या है, अगर राजस्व परिषद किसे इन्फॉर्म करे UP upsssc आयोग को कि भाई इसमें पद इतने खाली रह गए इस वैकेंसी में, तो UP upsssc रिजल्ट जारी कर सकता है राजस्व परिषद के कहने पर। UP upsssc अपनी स्वतंत्रता से इसका रिजल्ट जारी नहीं कर सकता, क्योंकि कि UP upsssc को ये नहीं पता कि इस UP upsssc का काम क्या है। भाई आपने हमने नोटिफिकेशन दिया, आपने अध्यासन दिया, हमने नोटिफिकेशन निकाला, परीक्षा कराई, रिजल्ट दिया, बच्चों को चयनित करके उसके हमने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा दिए और उन छात्रों जिस विभाग में वैकेंसी तो उन विभाग में हमने बच्चों को भेज दिया। अब बात आती है फिर उस विभाग की, उस विभाग में कितने बच्चों ने ज्वाइन किया है, कितने नहीं किया, तो राजस्व परिषद UP upsssc के पास भेजेगा इन्फॉर्मेशन कि इतने पद खाली रह गए, तो UP upsssc इसका अनुपूरक रिजल्ट जारी कर सकता है। अब हम बात कर लें कि UP upsssc ने अभी तक किसी भर्ती की वेटिंग लिस्ट जारी की, तो मैंने अभी चर्चा की है कि अभी तक तो ऐसा कहीं देखने को UP upsssc आयोग ने जारी वेटिंग लिस्ट अभी तक किसी भर्ती में जारी नहीं किया। लेकिन कहते हैं ना कि कोई भी काम सबसे पहली बार होता ही होता है, तो लग रहा है कि UP लेखपाल में ये पहली काम जो वेटिंग लिस्ट वाली बात है वो हो सकता है कि यहाँ से आपको पहली बार देखने को मिले UP upsssc आयोग में। और ये इसके बात इसमें छात्रों का बहुत बड़ा हित है, जो आधे नंबर से रह जाते हैं, पॉइंट टू फाइव से रह जाते हैं, तो उन बच्चों को भी इसमें मौका मिलना चाहिए, वेटिंग लिस्ट जारी करनी चाहिए UP upsssc आयोग को। मैं इसके समर्थन में शुरू से ही रहा हूँ, और इसलिए मेरा था कि 2014-15 में जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी एक बार निकली थी तो मेरा उसमें पॉइंट फाइव से सिलेक्शन रुक गया था। तब waiting list के लिए बहुत ज़्यादा चर्चाएं हुई थी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं था। लेकिन <clears throat> इसमें waiting list जो है जारी ज़रूर होनी चाहिए, ऐसा मैं पूरा समर्थन जो है सभी छात्रों को देना चाहता हूं। और UP गवर्नमेंट से भी ये इस बात को कहना चाहता हूं, UP गवर्नमेंट जो है इस पर विशेष रूप से ध्यान दे, UP upsssc इस पर ध्यान दे, क्योंकि एक ही विभाग की वैकेंसी है तो इसमें कोई बड़ी समस्या आने वाली नहीं है। अगर UP upsssc और राजस्व विभाग चाहेगा तो इसकी waiting list जल्द ही जारी आपकी हो सकती है। राजस्व परिषद पर ही जो है बहुत सारे छात्र कह रहे हैं सर क्या करें इसके लिए, जैसा कि आप लोग सभी लोग कर ही रहे हैं, कुछ धरना दे रहे हैं, कुछ प्रदर्शन कर रहे हैं, कुछ आप राजनेताओं से भी मिल रहे हैं, लगातार मुझे खबरें मिलती रहती हैं आप लोगों से। तो आप कर क्या सकते हैं कि शांतिपूर्ण से, भाई कोई लठ नहीं चलाना आपको, ठीक है, शांतिपूर्ण से जो है waiting list या अनुपूरक रिजल्ट का आपकी मांग कर देनी चाहिए। मुख्यतः राजस्व परिषद, मुख्यतः राजस्व परिषद पर ही आपको जो है ध्यान देना है कि राजस्व परिषद ही चाहेगा तभी ये संभव हो पाएगा। अगर आप चाहेंगे कि UP upsssc पे हम ज़्यादा धरना देंगे तो UP upsssc का सिर्फ एक ही कहना हुआ कि भाई राजस्व परिषद जो करेगा, <clears throat> राजस्व परिषद जो है संख्या भेजेगा, कितने पद हैं क्या है, तो वो आपको यहाँ पर टहला देगा। लेकिन अगर राजस्व परिषद में आप जाकर के चीज़ों मिलेंगे, बैठ आप जो भी आप कर रहे हैं, जो भी आप <clears throat> धरना दे रहे हैं या मिल रहे हैं, तो राजस्व परिषद से संपर्क, राजस्व परिषद से ही आपकी जो है, जो आप उम्मीद लगाए बैठे वो आपकी उम्मीद कहाँ पूर्ण हो सकती है, वो आपकी हो सकती है राजस्व परिषद <coughs> सॉरी, वो आपकी उम्मीद राजस्व परिषद ही कर पाएगा। और मैं पूरा समर्थन है इस बात waiting list मैं ये नहीं कह रहा हूँ लेखपाल की, सभी भर्तियों की, ऑल भर्ती जितने भी भर्ती हैं सभी भर्तियों के एक अनुपूरक रिजल्ट जारी करना चाहिए UP upsssc आयोग को। सब मेरा समर्थन पूर्ण रूप से आप सभी लोग साथ है। UP गवर्नमेंट से मेरा अनुरोध है, और कोई भी अधिकारी इस वीडियो को देख रहा हो तो UP government UP upsssc के इस अनुपूरक रिजल्ट को जारी, चाहे 500 बच्चे हों, चाहे 1000 हों, चाहे 1500 हों, जो बच्चे हैं उनको जो है अनुपूरक में लेना चाहिए। और मेरा पूरा समर्थन इसके लिए आप सभी लोगों के लिए। बहुत सारे छात्र कह रहे थे सर, कमेंट कर रहे थे कि सर आप जो है इस पर वीडियो नहीं बना रहे हैं, क्या आपका इस पर समर्थन नहीं है? बिल्कुल समर्थन, कभी-कभी ऐसा हो जाता है देखो वीडियो थोड़ी लेट आ पाती है, ठीक है। और बहुत सारे छात्रों की जब मेरे पास कॉल आई, मैसेज आई कि सर इस पर एक वीडियो आपके लिए बननी चाहिए, आप लोग हमेशा से UP लेखपाल संबंध जानकारी दी है, आपने तैयारी भी करवाई है, तो इस पर एक वीडियो आपके लिए स्पेशल होनी चाहिए और आपकी बात जो है UP गवर्नमेंट तक पहुंच सकती है। तो मैं ये इस वीडियो के माध्यम से पूरा UP लेखपाल भर्ती में जो भी छात्र इसमें चयनित हुए थे डीवी कराया है उन सभी छात्रों को मैं समर्थन में भाई वेटिंग लिस्ट में ये नहीं कह रहा कि इसी भर्ती की निकालो, जितनी भी भर्तियां नोटिफिकेशन है उन सभी की जो है वेटिंग लिस्ट जारी होनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है और आप सभी छात्रों का मानना है। यही छात्रों के हित की बात है, छात्रों के हित की, परिवार के हित की और आयोग की भी, क्योंकि देखो भाई आठ हज़ार पचासी पदों पर निकाल रहे हैं, यहाँ पर सात हज़ार उन्होंने मान चली ज्वाइनिंग की पंद्रह सौ बच बच गए इसमें, तो आपको दिक्कत तो भाई परिषद वालों को ही होगी, लेखपाल की कमी रहेगी, एक एक लेखपाल, एक एक लेखपाल कितनी कितनी पंचायतें देख रहा है, काम बहुत ज़्यादा है, तो वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, तो उनको ध्यान रखते हुए एक अनुपूरक रिजल्ट निकाल दिया जाए, समय से समय से चीज़ें चलती रहें और समय से भर्तियाँ पूर, पूरी होती रहें UP triple S C आयोग से, बस अब बल्ले ही बल्ले है सभी छात्रों की ना। तो चलिएगा, और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग लगे रहिएगा, एक इसको प्रयासरत रहिएगा और हो सकता है कि आपको एक अच्छी सकारात्मक सूचना मिले राजस्व परिषद की तरफ से। राजस्व परिषद ने अभी न्यूज़ भी जो है ली गई है, एक न्यूज़ मैंने <clears throat> इसमें स्क्रीनशॉट नहीं लगा पाया, चलो मैं लगा दूंगा एक स्क्रीनशॉट इसमें। तो ये न्यूज़ मांगी गई है कि भाई कितने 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 पद इसमें जो है इसमें भरे गए हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज, तो हो सकता है कि अच्छी खबर आपके लिए मिले और आप जो भी कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं, शांतपूर्व शांतपूर्वक करिएगा और उम्मीद करता हूँ एक अच्छी खबर आपको जल्दी ही मिलेगी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।